नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर संदीप दोस्तों हाजिर हूँ आपके सामने अपनी नई वीडियो के साथ। तो दोस्तों ये मैं बना रहा हूँ कुश्ता शंगरफ। दोस्तों ये कुश्ता शंगरफ बहुत ही उच्च कोटि का कुश्ता शंगरफ मैं तैयार कर रहा हूँ। इसे सात पुट्टे मैंने मालकांगनी, भिलावा, कुचला, शहद और तिल का तेल, इनमें सात पुटें दी हैं। उसके बाद दोस्तों इस 500 ग्राम शिंगरफ को 5 किलो आख के दूध में खरल करके ये टिक्कियाँ बनाई हैं और कुछ टिक्कियाँ मैंने इसमें डाल दी हैं और कुछ अब ये ऊपर से मैं डालूंगा। ये देखें दोस्तों, ये नीचे ये टिक्कियाँ कुछ जल रही हैं और ये ऊपर झाग आ गई है। अब ये अगली टिक्की मैं इस तरीके से बहुत ही आराम से डाल रहा हूँ, देखो दोस्तों। और उसके बाद दोस्तों ये लास्ट टिक्की, ये देखें, ये नीचे बहुत ही अच्छे से फ्राई हो रही है, ये भी मैंने डाल दी है। तो दोस्तों इसी तरीके से देसी घी में इसे आज तीन पुटें देनी है। तीन पुटें देने के बाद हमारा ये उच्च कोटि का कुश्ता शिंगरफ तैयार हो जाएगा। ये मेरे उन भाइयों के लिए है जो इलाज करवा करवा के थक चुके हैं, जिनके ऊपर कोई भी दवा काम नहीं करती। ये उन भाइयों के लिए है। ये इतनी पावरफुल चीज़ है दोस्तों, इसकी कुछ ही खुराकें असर दिखाएंगी, यानी कि ये चार पांच खुराकें लेने के बाद ही ये दवा अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देगी और बहुत तेज़ी से और बहुत ज़बरदस्त रिजल्ट ये दवा दे देगी। तो दोस्तों इसके अलावा अपनी पिछली वीडियो में मैंने दिखाया है कि इसे किस तरीके से कुचले में, मालकांगनी और भिलावे में शहद और तिल का तेल मिला के पुट दी गई है। तो उस चीज़ के बारे में भी मैं आपको दोबारा से दोस्तों बता देता हूँ, ताकि आप सुन भी लें और बाद में मेरी वो वीडियो देख भी लें, क्योंकि कुछ भाई मेरे पूरी वीडियो नहीं देखते तो उन्हें जानकारी नहीं मिल पाती। तो इस वजह से ये बहुत ही उच्च कोटि का फार्मूला है, तो मैं इसे विस्तारपूर्वक दोबारा से बता देता हूँ। तो दोस्तों सबसे पहले आपको शिंगरफ ले लेना है, शिंगरफ रूमी। उसके बाद आपको ले लेना है मालकांगनी, भिलावा, कुचला, तिल का तेल और शहद। दोस्तों तिल के तेल और शहद को छोड़ के ये ती, बाकी तीनों चीज़ों को अच्छी तरह कूट के इनका अधकुटा पाउडर बना लेना, बिल्कुल बारीक पाउडर नहीं बनाना, अधकुटा बना लेना है। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, उसके बाद आपको एक कढ़ाई में आधा ये लुगदा नीचे और ऊपर शिंगरफ और बचा हुआ लुगदा उसके ऊपर। तो दोस्तों जहाँ तक क्वांटिटी की बात आती है तो अगर आप 50 ग्राम शिंगरफ बनाते हैं या 100 ग्राम बनाते हैं तो उसमें आप एक एक किलो ये सारे मटेरियल लें। तो इसी तरीके से दोस्तों उसे रख के कढ़ाई में और नीचे आग जला देनी है, हल्की आग। जब दोस्तों ये सारा मटेरियल जल जाएगा, उसके बाद आप उसमें से शिंगरफ की डली को निकालें और उसके बाद फिर से दोस्तों यही स्टेप करना है। इसी तरीके से स्टेप बाय स्टेप दोस्तों सात बार सात पुटें देनी है। और उसके बाद दोस्तों अगर आपके पास <clears throat> पचास ग्राम शिंगरफ है तो आप उसे डेढ़ सौ से दो सौ ग्राम तक आँख के दूध में खरल कर लें, या इससे ज़्यादा में भी करते हैं तो बहुत अच्छी बात है, या इससे कम में करते हैं तो तो भी ठीक है, मगर वो उच्च कोटि का कुश्ता आपका नहीं बनेगा, मीडियम क्वालिटी का बनेगा। बाकी यह है कि काम हंड्रेड परसेंट करेगा। आप जिस भी चीज़ के लिए यूज़ करेंगे, टाइ, टाइमिंग के लिए, इरेक्शन के लिए, नामर्दी के लिए, तो उसमें हंड्रेड परसेंट ये काम करेगा। और दोस्तों इसके अलावा अब जो इसमें बेहतरीन चीज़ है वो मैं आपको बता देता हूँ। ये जो दोस्तों घी है, ये दोस्तों इसमें आपको टिक्कियाँ दिख रही होंगी, और जो ये घी है हमारा, जो ये घी बचेगा, इसे अंडे की जर्दी के तेल के साथ मिक्स करके अगर आप पेनिस पे इसकी मालिश करते हैं तो साइज हंड्रेड परसेंट साइज बढ़ेगा। तो ये दोस्तों कुछ मेरे भाई जो इंडिया के बाहर रहते हैं, ऑस्ट्रेलिया, कनाडा, अमेरिका में रहते हैं, उनके लिए ये फार्मूला मैं तैयार कर रहा हूँ और उनके लिए ये तिला भी मुझे भेजना है और ये शिंगरफ की भस्म भी भेजनी है। तो दोस्तों ये इस पर काफ़ी ज़्यादा मेहनत होती है, बहुत कम मात्रा में ये हम बना पाते हैं। तो इसलिए दोस्तों ये चीज़ हम अपने ख़ास भाइयों को देते हैं जो हमारे साथ जुड़े होते हैं, या हमारे कुछ भाई जो आर्मी में हैं, या जो हमारे भाई इंडिया के बाहर Australia, Canada, America, France, Japan ऐसे कंट्रियों में जॉब कर रहे हैं, हमारे देश से दूर रह के दूसरे देश में जॉब कर रहे हैं, तो ख़ास करके हम उन भाइयों को ये प्रोडक्ट देते हैं। तो दोस्तों मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद।